अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं nasim zehra @ pakistan। हमारे साथ इस वक्त pakistan के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, PMLN के सीनियर लीडर, ओहदे उनके पास क्या है वो पूछते हैं उनसे। हमारे साथ shahid khaqan abbasi साहब हैं। इस वक्त he is a parliamentarian, ECC से उन्होंने रिज़ाइन कर दिया हुआ है। He was there as a special member. बहुत शुक्रिया shahid khaqan abbasi साहब, आपने हमें ज्वाइन किया।
शुक्रिया जी।
ये फरमाइएगा कि इस वक्त पार्टी में आपका क्या ओहदा है, कोई है या नहीं है? पी और पीडीएम में?
नहीं, कोई ओहदा नहीं है मेरा, कभी भी ओहदा नहीं था पार्टी में। उन्नीस में, 2019 में पार्टी ने जिम्मेदारी दी थी, तो वो मैंने 2023 में वापस कर दी थी।
पीडीएम ठीक,
पीडीएम का मैं अभी भी सेक्रेटरी जनरल हूँ।
अच्छा पीडीएम का सेक्रेटरी जनरल, ठीक है जी।
जी।
तो पीडीएम के क्या मिजाज है आजकल?
पीडीएम की जमातें हुकूमत में हैं, अब वो कोलिशन गवर्नमेंट का हिस्सा है, उनकी सारी।
हम्म आगे की बात क्या है, मतलब you are a secretary general, तो आर यू इन्वॉल्व कि आगे क्या पीडीएम करेगी?
नहीं, पीडीएम तो है, ये एक अपोजिशन का अलायंस था जो अदम एतमाद के बाद हुकूमत में आ गया। इससे आगे नहीं है मेरे ख्याल में। इलेक्टोरल अलायंस ही नहीं बने बनेगा कम से कम जो मेरी नॉलेज है। आ, उसके अलावा हाँ नहीं नहीं ऐसी ऐसी कोई बात डिस्कस नहीं है जी।
अच्छा, इलेक्टोरल अलायंस नहीं बनने जा रहा, ठीक, ओके। और आप तो मियाँ nawaz sharif साहब से मिलके भी आए हैं, तो ठीक है, ओके। तो ये ये अहम बात आप फरमा रहे हैं, तो ये लेकिन अब फिल वक्त नहीं है, फिल वक्त नहीं।
ये कल बन जाए तो मुझे नहीं पता, लेकिन अभी तक ऐसी बात नहीं। जी जी
अच्छा, तो इलेक्टोरल अलायंस तो नहीं बनेगा, लेकिन अच्छा ये बताइएगा, इस पे बड़ी बात होती रही पीपल्स पार्टी की तरफ से, मतलब तज्जिया निगार कह रहे थे, किसी पार्टी ने डायरेक्टली नहीं कहा, पीपल्स पार्टी से अलायंस न करने का इस वक्त क्या कोई ख़ास वजह है या आप क्या सोचते हैं क्यों?
नहीं, पीपल्स पार्टी से अलायंस बनता नहीं है।
ठीक
पीएमएलएन इलेक्टोरली सिंध में वीक है और पीपल्स पार्टी इलेक्टोरली पंजाब में वीक है, तो कोई इतनी सिनर्जी यहाँ बनती नहीं है किसी अलायंस में।
ठीक ठीक है, बिल्कुल, हम्म
सीट एडजस्टमेंट मुकामी सतह पे हो सकती है, वो पहले भी होती रही है, अभी भी शायद हो जाएगी चंद सीटों पर।
जी। अच्छा, चंद सीटों, सीट एडजस्टमेंट, तो सीटों की बात करते हुए are you going to be contesting the elections?
जी देखिए, मैंने पहले भी कहा है कि मैं ये ये इलेक्शन लड़ने या न लड़ने का फैसला मुझे पैंतीस साल हो गए हैं, ये हल्के के लोग करते हैं, लेकिन मेरी इसमें राय ये है कि आ,
करते भी हैं और आप भी करते हैं, ऐसे तो नहीं होता कि आप आंख जी जी
नहीं, उम्मीदवार तो अपने आप को पेश करता है ना, लेकिन वो चॉइस भी आपसे ख़त्म हो जाती है एक अरसे के बाद, क्योंकि एक एक एसोसिएशन हो जाती हैं।
ठीक,
मैं इस वक्त इलेक्शन का कायल नहीं हूँ, इसलिए कि अगर हम इलेक्शन से पहले आगे के रास्ते का तयन नहीं करेंगे तो इलेक्शन बेमकसद है।
ठीक ठीक, ये आप कह चुके हैं,
तो किसी बेमकसद इलेक्शन में हिस्सा लेने का मैं कम से कम कायल नहीं हूँ।
लेकिन आप अपने कायद को कायद मानते हैं nawaz sharif साहब को, तो अगर वो आपको कहेंगे कि आप लड़ें तो फिर आप लड़ेंगे,
जी, nawaz sharif साहब मेरे लीडर हैं। नहीं, मैंने उनसे अपनी राय का इजहार कर दूंगा और मेरी राय का इजहार मैंने पब्लिकली भी कर दिया है कि आज ज़रूरत ये है कि हम इलेक्शंस को बामकसद बनाएं, हम आज मामलात को तय करें।
बिल्कुल ठीक है,
कल निज़ाम के अंदर सलाहियत नहीं है। आज भी आज भी हुकूमत है ना, क्या ये हुकूमत चैलेंजेस का मुकाबला कर सकती है?
बेशक आप लोग जी ठीक है जी, ये
इससे पहले पीटीआई भी रह चुकी है, क्या वो मुकाबला कर सके? नहीं कर सके।
सही बात जी। थोड़ा सा मैं इलेक्शन तक ही रहना चाहती हूँ, जो आप आपके हवाले से आपने यकीनी तौर पे ये कह चुके हैं बहुत मरतबा पब्लिकली कि जी मैं इलेक्शन नहीं लड़ना चाहता, तो यही जो अभी आप फरमा रहे हैं, तो nawaz sharif नहीं, I just wanted to come back to the question कि nawaz sharif साहब तो सुनते होंगे, उनको पता तो होगा, तो I just want to ask you कि अगर आप बताना चाहें कि इस पे बात तो हुई होगी जाहिर है, तो nawaz sharif साहब का क्या ख्याल है इस पे?
अगर इलेक्शन बे बेमकसद होंगे
फर्स्ट आपके लड़ने पे और फिर ये जो ब्रॉडर आप कहते हैं कि जी इस पे बात हो।
नहीं, देखिए, जब आदमी मुलाकात होती है बहुत सी बातें डिस्कस होती हैं और वो बातें कॉन्फिडेंशियल ही रहनी चाहिए, वो आपस में रहनी चाहिए।
बेशक ठीक है, छोड़ दें, ओके
लेकिन ये मैंने पहले आपको कहा कि मेरा नहीं ख्याल कि आप कोई ज़ोर से इलेक्शन लड़ना चाहिए, यानी किसी अगर आपकी नीयत या आपकी सोच ना हो, आप कायल ना हो, उस इलेक्शन का कोई फ़ायदा नहीं होता।
ठीक
इलेक्शन को बामकसद बनाना आज इस मुल्क की पॉलिटिकल लीडरशिप का काम है। अगर ये नहीं करेंगे तो फिर एक बड़ी नाकामी आपके सामने आएगी।
ठीक, अच्छा ठीक है, तो सबसे पहले ये फरमा दीजिएगा, अगर मुझे तीन चार पॉइंट्स दें ताकि नाज़रीन बड़ी क्लैरिटी से समझ जाएं कि जब आप कहते हैं बामकसद बनाने के लिए what are the four five things you think होनी चाहिए बिफोर the elections.
जी नहीं, आप फोर फाइव थिंग्स नहीं है, ये आपको सारी पॉलिटिकल लीडरशिप, चार पांच लोग हैं, लंबी बात नहीं है, आर्मी चीफ और चीफ जस्टिस, ये बैठकर इस बात का तयन कर लें कि हमारा मुल्क आगे कैसे चलेगा।
ये जो पॉलिटिकल पार्टीज तो कोई आठ दस पंद्रह चौदह,
नहीं, बड़ी पार्टी चार पांच जो है, क्योंकि आपके आपके पास एक इस काम के लिए एक पॉलिटिकल सपोर्ट आपको चाहिए और ये एजेंडा काम के आप नैब का क्या करेंगे, सबसे पहले मैं हमेशा कहता हूँ नैब का क्या करेंगे।
हम्म किस काम के लिए? जो काम बता दें जरा जी। वो तो जरदारी साहब भी कहते हैं, हम्म लेकिन आप लोगों ने तो मिलके उसमें अमेंडमेंट्स कर दिए।
जी, मैंने यही कहा ना, अमेंडमेंट नहीं, उसको ख़त्म करना चाहिए।
अच्छा, एक नैब हो गया,
दूसरी बात यह है कि गवर्नेंस का निज़ाम क्या होगा, मईशत मईशत पे पॉलिसी
यानी यानी सर एक मिनट, गवर्नेंस का निज़ाम से मतलब
कि क्या ये निज़ाम जो आज नाकाम हो गया है, हमारा जो पूरा सिविल सर्विस की जो ब्यूरोक्रेसी है, क्या ये निज़ाम चल सकता है?
तो आप, मैं इसलिए समझना चाह रही हूँ, आप गवर्नेंस जब कह रहे हैं तो are you only talking about the bureaucracy या उसके भी कुछ एलिमेंट्स हैं?
नहीं, सिर्फ ब्यूरोक्रेसी ले लेना, फिर जो इदारों की आपस में इंटरेक्शन है वो रिलेशनशिप क्या होगी, जो सूबों से रिलेशनशिप है वो क्या होगी,
ठीक, हम्म हम्म सूबे इतने रहेंगे या नहीं रहेंगे?
जी, ये भी आप सोच सकते हैं, ये से बात हो सकती है कि नए सूबे बनने चाहिए या नहीं।
हम्म
अगर उस पर कंसेंसस नहीं होता तो उसको फिर डिवॉल्व करें अथॉरिटी को लो, लोअर लेवल पे।
हम्म
सूबे जिस तरह आज हैं ये सूबे डिलीवर नहीं कर रहे।
हम्म
और फिर जो आपकी फाइनेंशियल रिलेशनशिप है सूबे के साथ, उसको भी आपको रिव्यू करना होगा।
एनएफसी
एनएफसी अवार्ड प्रोटेक्टेड है आइन के अंदर, उसको आप रहने दें, लेकिन जो सूबे की जिम्मेदारी है गैस के हवाले से, बिजली के हवाले से, ये वो पूरी करें।
ठीक। हम्म
तो ये ये बहुत सी चीज़ें जो इंतज़ामी ढांचा है मुल्क का, जो मुआशी ढांचा है, इसको आपके लिए एक रेडिकल रिफॉर्म आपको चाहिए।
हम्म
वो रिफॉर्म आज तक सब इक़्तिदार में रह चुके हैं, वो रिफॉर्म नज़र नहीं आया, उसकी कोशिश भी नज़र नहीं आई, बातें सब ने की हैं।
हम्म
फिर टैक्स नेट की बात है, मईशत में टैक्स नेट की बात है। ये हमें फैसला करना होगा कि जो आदमी पाकिस्तान का शहरी है वो अपनी आमदन पर टैक्स दे, ये चॉइस नहीं है, या उस निज़ाम को ख़त्म कर दें कि जी कोई पाकिस्तानी टैक्स नहीं देगा।
अच्छा देखिए, मतलब टैक्सी का मामला अगर ले लें तो कल पर पिछले हफ्ते कुछ दिन कामरान खान साहब के शो पे तोला साहब थे, तो I mean it was shocking. ज़ाहिर है बहुत से लोगों को पहले से ही पता था, लेकिन it hits you always के उन्होंने कहा शायद शायद बीस लाख या तीस लाख लोग टैक्स देते हैं, बस इतने कम देते हैं।
जी, इतना ही है।
अच्छा, तो फिर अभी जो आप लोगों ने टैक्स बढ़ाया है, आप लोग हैं ना, you you the government right, तो ये जो आपके ट्रेडर्स हैं, ये जो इनको क्या कोई पक्की छुट्टी दी हुई आपने?
नहीं, मैं यही कह रहा हूँ ना, ये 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 यही पॉलिसीज है नाकामी का बायस बनती हैं कि आप जो लोग टैक्स दे रहे हैं उनको टैक्स बढ़ाए जा रहे हैं। आपको तो चाहिए कि टैक्स नेट को ब्रॉडन करें, ट्रेडर हो, पायलट हो, पॉलिटिशियन हो, जज हो, जर्नैल हो, आप इस मुल्क के शहरी हैं।
हम्म हम्म सबका। हम्म
अगर आप इस मुल्क में आपकी आमदन है, आप ट्रेडिंग करें जो मर्जी करें, ठीक है, आप फार्मर हैं जो मर्जी करें, ठीक है।
ठीक, ठीक ठीक
उसके बाद एक आपके पास नेट इनकम आती है, उसमें एक हिस्सेदार है, उसका नाम है हुकूमत पाकिस्तान।
ठीक, हम्म हम्म
अगर आप हिस्सा अदा नहीं कर रहे, फिर nasim zehra का हिस्सा मैं अदा करूंगा, ये ज्यादती है।
ठीक। नहीं, मैं आपका करूंगी, आपको नहीं।
चले मैं कर हाँ, चले आप ज़्यादा इनकम है, बिल्कुल आप मेरा हिस्सा अदा कर दें।
हाँ बिल्कुल, हाँ नहीं नहीं, आ, हम ज़्यादा देने वाले हैं, खैर छोड़ दें इसको, छोड़ दें, सॉरी।
नहीं, मैं ये कह रहा हूँ, हमने इसकी तरफ कोई कदम नहीं उठाया, किसी हुकूमत ने नहीं उठाया।
हाँ ठीक। अच्छा ये बताएं, देखिए शाहिद साहब, ये you been talking about these things you know repeatedly और हर प्रोग्राम में आप ये बात कर रहे हैं और अभी आपने बड़ी क्लैरिटी के साथ सब बयान कर दिए। मुझे ये समझाएं कि आप आ, मतलब गवर्नमेंट प्लस सियासतदान सबसे आप बात करते हैं, are there any takers of this? मुझे ये बताएं, कोई इस मुल्क में है, कोई इस मुल्क में है जिसके पास ताकत है और जो असरअंदाज हो सकता है या सकती हैं ऑन अ प्रोसेस, कोई है जो आपकी बात पर यानी कान धर रहा है? किसी जूं रेंगती है किसी के कान पे?
मैं देखिए, जो रेंगती नहीं है तो रेंग चुकी है। जिस घर की जिस घर की आमदन सूद भी अदा ना कर सके और उस घर के रहने वाले अपना हिस्सा ना डालना चाहें, वो घर कैसे चलेगा?
रूंग हम्म
वो घर नहीं चल रहा। इस बात को समझें।
नहीं, हम तो समझ रहे हैं भाई, हम तो समझ रहे हैं, हम तो ये भी आपसे कह रहे हैं कि ये कमाल ही है कि आप ट्रेडिंग क्लास को और जो इनको कोई पूछते ही नहीं, रिटेलर्स को डरते इतना है।
हाँ सर, मैं देखें मैं देखें वो हम जो बातें करते हैं फिक्स टैक्स की, ये ये चीज़ें मैं इसके हक में नहीं हूँ, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि अगर मैं ट्रेडर हूँ, मैं नौकरी करता हूँ, जो भी करता हूँ, कारोबार करता हूँ, आखिर मेरी नेट आमदन आती है, उस आमदन में एक हिस्सेदार है हुकूमत पाकिस्तान।
हम्म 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 बिल्कुल आती है, कुछ तो होना, हाँ बिल्कुल।
ये नॉन फाइलर का सिलसिला ख़त्म करें।
हम्म
मैं भी हुकूमत को लिखना चाहता हूँ कि मैं भी नॉन फाइलर बनना चाहता हूँ, आप भी लिखें।
हम्म
इस मुल्क में जो टैक्स पेयर है ना, हुकूमत को लिखे कि मैं नॉन फाइलर बनना चाहता हूँ, मुझे नॉन फाइलर बनाओ।
उसके तो पूरा सिस्टम है नॉन फाइलर।
जी, तो मैं यही कह रहा हूँ, मैं भी नॉन फाइलर, आप भी कहें मैं नॉन फाइलर बनना बनना चाहती हूँ।
हाँ हाँ कमाल है। हाँ जी, ऐसे ऐसे
मतलब हमने अपना मजाक बना लिया ना। इस देखें, अगर आप एक हुकूमत ये काम भी अगर उसको सोच नहीं है उसकी, उसको हुकूमत करने का हक नहीं है।
नहीं हम्म नहीं तो मुझे
अगर वो उसके पास इख्तियारात नहीं है ये काम करने के भी, तो फिर उसको हुकूमत का हक नहीं।
हम्म अच्छा, आपने जो यहाँ बात करें, यकीनी तौर पे आप मियाँ nawaz sharif साहब से तो ये बात करते होंगे ना?
देखिए, मैंने हमेशा ये बात की है, मैं आज की नहीं कर रहा हूँ।
अच्छा, तो मुझे बताएं, तो बत, समझाएं ना।
मैं मैं देखें
देखें शाहिद साहब, आप जो कहते हैं, आपने बहुत मर्तबा कहा है, I think जो व्यूअर्स हैं ना वो ये सुनना चाहते हैं, क्योंकि इन अ सेंस वो इतनी ऑब्वियस बातें जो आप कर रहे हैं, यानी वो इतना मंतक है।
देखिए मैं अप, मैं अपनी बात नहीं करना चाहता हूँ कि मैं क्या करता हूँ नहीं करता हूँ। मैं ये बात हम सबको करनी चाहिए।
We want to
ये बात अगर समझ नहीं आ रही हमें, फिर हमें हुक्मरानी का हक हासिल नहीं है।
नहीं तो you move in the हुक्मरानी सर्कल्स, हम तो नहीं करते ना।
हमें आज देखें, हर हर जमात, आप ज़्यादा ताल्लुकात हैं, मैं मैं बताऊंगा, मैं पंजाब के बारे में आप नाराज हो जाएंगी।
अब आप कह रहे हैं टीवी पे बताएं, वो तो नहीं नहीं, वो जो चैनल के ओनर हैं वो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर।
हाँ, और मुझे बड़ा अफसोस है कि आपके पास कोई आपके पास कोई पंजाब हुकूमती गाड़ी नहीं है बड़ी सी, और आपके दो डाले दो डाले पुलिस के नहीं है जो आपके साथ हर जगह।
हाँ नाज़रीन, ये हर वक्त कह रहे हैं मुझे नौकरी दिलवाओ, फोन करके कहते हैं गाड़ी दिलवाओ। अब ये, ये मैं आपको बता दूं। अच्छा हाँ, हाँ
तो मैं मैं ये कह रहा हूँ कि कम अज कम एक जमात अपने एम एन एस को तो बोले यार तुम तो टैक्स अदा कर दो ना, ये तो कर सकते हैं ना, ये भी मुश्किल काम है।
तो आपकी जमात क्यों नहीं करती?
मैं अपनी मैं फिर देखिए ना, फिर आप आप मुझसे ये सवाल मत करें ना, ये पूछना चाहिए।
नहीं नहीं शाहिद साहब, नहीं नहीं, ये बड़ी अजब, मैं आपको बताऊं, I tell you this is a very strange.
ये अगले जब हमने non Non filer category बना दी, फिर हम क्या पूछेंगे किसी से?
Hmm hmm
फिर वो नॉन फाइलर है।
ये यही तो खराबी है। जिस मुल्क में वो लोग जो दूसरों पर टैक्स लगाते हैं, अभी बजट अप्रूव हुआ ना, जो असेंबली के अंदर 342 लोग जो मौजूद हैं या नहीं मौजूद हैं,
हम्म। कितने उनमें से फाइलर, नॉन फाइलर, मेजॉरिटी?
आप आप देख लेना।
हम्म।
सबसे पहले उनसे सवाल करें कि यार तुम टैक्स देते हो कि नहीं देते हो? अगर टैक्स नहीं देते हो आमदन कहाँ से आती है? ये हम सारा दिन करप्शन की बात करते रहते हैं। और मैंने कल किसी ने पूछा तो मैंने कहा कि नैब ने ये साबित कर दिया है, नैब सबसे बड़ा सबूत है इस मुल्क के सियासतदान मुकम्मल तौर पर पारसा और ईमानदार लोग हैं, क्योंकि नैब ने आज तक किसी को पकड़ा नहीं है चौबीस साल में। तो साबित हो गया ना कि इस मुल्क के सियासतदान बिल्कुल पारसा हैं, कोई करप्शन नहीं करते, कुछ भी नहीं करते, क्योंकि नैब चौबीस साल में किसी को पकड़ नहीं सकी। अब मुझे बताएं, तो सवाल बड़ा सीधा है, आप जो हुकूमत अपने लॉ मेकर से टैक्स ना ले सके तो किसी और से क्या लेगी?
अच्छा देखिए, मैं आपको बताऊं, हाँ। ये अब आप ज़रा सुनिए बात ये कि आप जो बातें कह रहे हैं और इतनी उसमें they are so logical, they are so obvious, they are so reasonable. जो व्यूअर्स हैं हमारे वो तो देखिए ना आप, क्योंकि आपका ताल्लुक सियासत से है, हुकूमत से है, पार्टी से, कोलिशन से, सेक्रेटरी जनरल भी हैं, तो लोग तो ये सुनना चाह रहे होंगे ना कि भाई ये शाहिद खाकान अब्बासी से आप ये पूछें कि जी क्या इनको लग रहा है कोई सियासतदान सुनने ही नहीं वाला ये बातें, तो फिर हम हम शहरी क्या करें? I mean that's a valid question.
देखिए, मैं मैं ये बात मेरी सुनने या कहने की सिर्फ नहीं है, ये बात हर एक को खुद समझ आनी चाहिए।
तो ये तो इतने
ये ये एक बुनियादी बात है कि एक मुल्क में टैक्स अदा करना आपकी जिम्मेदारी है, टैक्स अदा नहीं करेंगे आप मुजरिम हैं मुल्क के। ये बात अगर समझ नहीं हमें, एक बात सुन लें, ये बात हमें नहीं समझ आई तो फिर हम हुक्मरानी कैसे कर सकते हैं?
सुने सुने हम्म
अभी तक नहीं हुआ ना, छिहत्तर साल में ये काम नहीं हुआ, हम ये काम नहीं कर सके हैं।
ठीक
तो बड़ा वाज़ेह है ना कि हम ये हम हमें हमें ये शायद सोच नहीं है या फिक्र नहीं है कि हम ये काम कर सकें। यही वो खराबियाँ जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, यही बातें आज तय करके आप आगे जाएंगे तो काम बनेगा।
ठीक है। अच्छा ये नाज़रीन आपने सुना शाहिद खाकान अब्बासी साहब क्या कह रहे हैं कि जी हम में आप में सोच ही नहीं है। इन, इनको ज़रा थोड़ा जवाब देते बाद ब्रेक के बाद stay with us. Welcome back नाज़रीन, हमारे साथ शाहिद खाकान अब्बासी साहब फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, पीएमएलएन के लीडर हैं। अच्छा शाहिद साहब, अभी ब्रेक पे जाने से जाने से पहले आप ये फरमा रहे थे कि देखें जिस मुल्क में रियलाइजेशन ही ना हो कि टैक्स देना है तो फिर क्या करें पचहत्तर साल से। देखिए ये तो आप मानते हैं कि दुनिया में किसी मुल्क में चले जाएं और निज़ाम तो चलता ही इन्फोर्समेंट से है ना, देखिए, there is no country in the world where you say कि जी कोई पूछने वाला नहीं है लेकिन जाओ जाके नेक काम करो, ऐसे नहीं होता। आपको भी मालूम है, आप प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं, मिनिस्टर भी रह चुके हैं, तो फिर बार बार इसी चीज़ को हम रिपीट कर रहे हैं कि देखिए जो करने वाले हैं तो मसला तो वहाँ है, द डिजीज इज देयर,
जी वही बात है ना, मैं मैंने खुद आपसे कहा है कि हम अगर अपने एम एन ए और सेनेटर से भी हम टैक्स नहीं ले सकते, हम अपने एम पी ए से नहीं ले सकते, ये वो लोग हैं जो मुल्क पर अवाम पर टैक्स लगाते हैं।
है ना?
हमने हमने कैटेगरी बनाई हुई है नॉन फाइलर की। आप ख़त्म करें इन मामलात को, आप कहें टैक्स नहीं दोगे अंदर जाओगे।
हम्म
और हुकूमत के पास ये आज टेक्नोलॉजी, ये ओवरसाइट मौजूद है कि वो आपकी तमाम अखराजात को की जांच पड़ताल कर सके, उसको मज़ीद बढ़ाएं।
हम्म बिल्कुल। एब्सेंट, बिल्कुल।
मैं तो यहाँ से शुरू करूँगा कि जो आदमी शनाख्ती कार्ड रखता है वो पोटेंशियल टैक्स पेयर है।
हम्म
वो आप नहीं है, आप आप कहते हैं मैं मेरी कोई इनकम नहीं है, आप जाके कह दें जी इनकम मेरी नहीं है, आपके रिकॉर्ड पे आ जाएगा कि nasim zehra ने कहा जी मेरी इनकम नहीं है, ठीक है।
मेरे पास है जी, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल।
उसके बाद जब आप कोई चीज़ खरीदने जाएंगी, अखराजात करेंगी, तो मैं फिर आपसे सवाल करूंगा कि भाई आपने कहा था इनकम नहीं है, ये पैसे कहाँ से आए हैं आपके पास, ये जवाब दे दें।
हम्म हम्म हम्म
इस तरह टैक्स की इन्फोर्समेंट होती है। टैक्स की इन्फोर्समेंट डंडे से नहीं होती, एक थ्रेट से होती है कि आपको पकड़ा जाएगा।
हम्म
डंडा बाद में मारा जाता है, पहले उनको एफ बी आर के चुंगल से निकालें।
हम्म
आप आज आपने क्या किया कि जो लोग टैक्स दे रहे हैं उनको टैक्स रेट बढ़ा दिया।
हम्म कमाल है,
भाई गरीब वो पहले ही इन्फ्लेशन में पिसे रहे हैं, आप टैक्स नेट को बढ़ाएं ना। आप जो लोग मुल्क में, और ये हुकूमत के पास कैपेबिलिटी है कि आप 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 जी आप सी एन आई सी से ज़रिए ये पता कर सकते हैं कि किसके क्या अखराजात हैं।
उनको कल के वोट की जरूरत है। बिल्कुल।
जो आदमी साल में दो उम्रे कर रहा है और टैक्स अदा नहीं करता, उसके बारे में आप क्या कहते हैं? जो चार दफ़ा मुल्क से बाहर जाता है उसके बारे में आप क्या कहते हैं?
तो shahid khaqan abbasi साहब, जैसे कि हम ब्लीडिंग स्टेट ओन एंटरप्राइजेस की बात इसी तरह से 20 साल से करें, आई कैन टेल यू 20 साल से तो मैं सुन रही हूँ और दमड़ी भर फर्क नहीं पड़ा। इसी तरीके से ये जो आप टैक्स नेट की बात कर रहे हैं, मुझे याद है कि जनरल मुशर्रफ के दौर में या कहीं उन्होंने कहा जी हमने पता नहीं कितने सौ लोगों के, याद है आपको कि हमने नाम निकाल लिया और हमारे पास तमाम अखराजात आ गए। तो इसका मतलब जो मुल्क, the ones who govern this country, उन्होंने पूरा pakistan को एक कॉम्प्रोमाइज का कब्रिस्तान बनाया है। हर चीज पे कॉम्प्रोमाइज, हर चीज पे, क्योंकि कुर्सी सबको अजीज है।
देखिए, कॉम्प्रोमाइज, अगर आप टैक्स लेने में कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं तो आपको कोई हक नहीं है हुक्मरानी का।
उसके अलावा कैसे एक्सप्लेन करेंगे? लेकिन ये कर रहे हैं ना।
कर रहे हैं, यही बदनसीबी है। आप आप जब टैक्स, जब nasim zehra साहिबा टैक्स अदा नहीं, जो वो करती हैं लेकिन वो अदा नहीं करेंगी, फिर मैं हुकूमत pakistan जो हूँ जाकर तेईस फीसद पे सूद पे कर्जा लूँगा।
हम्म
आज हमारी ये कैफियत इसलिए यहाँ पहुँचे हैं कि हमने टैक्स कलेक्ट नहीं किया, कर्जे लिए, अपना मुल्क चलाया और आज आपके सबसे बड़ा, आपकी सारी आमदन जो है वफाकी हुकूमत की, आपका सूद उससे ज़्यादा, सूद उससे ज़्यादा है, वो सारी सूद में जाती है।
सबका उधर से।
आप मज़ीद कर्जा लेते हैं सूद मुकम्मल करने के लिए, उसके बाद मज़ीद कर्जे लेते हैं दिफा के लिए, मुल्क चलाने के लिए, डेवलपमेंट के लिए। ये हमारी आज कैफियत है और हमें परवाह नहीं है।
ले परवाह नहीं है आपके तो सेनेट चेयरमैन जिसमें के पीपल्स पार्टी के यूसुफ, क्या यूसुफ रजा गिलानी का भी नाम बिल में हमने हमने देखा और रब्बानी साहब ने भी, यानी बारह लोग इनको चाहिए for life to protect themselves.
मैं
What a shame it is.
नहीं, देखिए ये ऐसी बात है कि मेरा सर तो शर्मिंदगी से, हम लोगों को क्या बताएंगे कि जिस मुल्क में ये इक़्तिसादी हालात हों, जिस मुल्क में ये कैफियत हो उस मुल्क की, वहाँ पर हमसे और कानून पास नहीं होते। हम चेयरमैन सेनेट को मुराद देने के लिए पूरी मेहनत करते हैं और एक लंबा कानून बनाते हैं कि उसको क्या मुराद मिलेंगी। यानी ये मजाक कर रहे हैं आप मुल्क के साथ। अगर चेयरमैन सेनेट से मुलव्वस हैं इस्तीफ़ा दें, अगर मुलव्वस हैं जो हुकूमती पार्टी है अदम एतमाद करे, हटाए इस ओहदे से।
सब तो नहीं, हुकूमती पार्टी के मेंबर्स ने भी उसको सपोर्ट किया है।
जी सारे इसमें शामिल हैं। मैं मैं मुझे हैरानगी इस बात की है कि कर क्या रहे हैं।
अच्छा, बाद में पीपल्स पार्टी की वो शाजिया मरी साहबा कह रही हैं ये हमें बिल्कुल नहीं पसंद है और हम इसको अपोज करेंगे, और मांडवी वाला सा कह रहे हैं अब आप इस बिल को भेज दें जी उधर कमेटी में और उधर हम जाके इसकी शिक बशिक बात करेंगे।
देखिए
मेरा ख्याल है now the prime minister somebody, नहीं डार साहब ने कहा है कि हम इसको अपोज करेंगे, असेंबली में हम इसको पास नहीं होने देंगे।
नहीं, ये सेनेट से पास हुआ है ना,
जी वो कह रहे हैं असेंबली में नहीं करने देंगे।
नहीं सेनेट से पास हुआ तो ज़रा हर जमात अपने लोगों से पूछे ना तुम क्या कर रहे थे।
जी सबने किया।
जब आपकी जमात पास कर रही है एक बिल को तो आप उसका हिस्सा हैं।
हम्म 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 हम्म
आज अगर चेयरमैन सेनेट साहब ये काम करवा रहे हैं लोगों से, अदम एतमाद होना चाहिए उनके खिलाफ।
हम्म ये ये देखे ना, मैं मैंने पढ़ा, हाँ शॉकिंग शॉकिंग है सब और सबके नाम है उधर
ये ये आप आप वो बिल पढ़े, मैंने वो बिल पढ़ा, मैं यहाँ था नहीं, मैं हैरान हो गया हूँ कि आप आप मतलब ताहियात आप मतलब कौन से उहदों पर रहे हैं यार।
नहीं, और बारह बारह लोग आपको प्रोटेक्ट करने के लिए, वो तो वक्त होता है कि आप निकले और बाहर जाके आप कोई अल्लाह वास्ते खुद काम करें, आपको प्रोटेक्शन।
नहीं किस किस मकसद के लिए, किसको ये किसको मिलता है? आप आप कानून बना रहे हैं और उसमें गुंजाइश छोड़ रहे हैं कि जो कमेटी फैसला करेगी वो भी मिलेगा। यानी कमेटी ये फैसला करे कि साहब चेयरमैन साहब को दो करोड़ रुपया महीना मिलेगा तो आप दो करोड़ देना शुरू कर देंगे।
अच्छा जी, अच्छा मेरा ख्याल है एक और भी बात है, मुझे नहीं मालूम इसमें because हमने इस पर इतना स्टडी नहीं किया कि जी जजेस को, जनरल्स को, ब्यूरोक्रेट्स को क्या मिलता है। I have no clue के जब रिटायर होते हैं तो मतलब अगर कोई इसमें बैठा है कि जी उनको देखें उनको क्या मिलता है, तो बजाय के सबका लेके आए और कहें कि जी लेट्स रैशनलाइज दिस, कि मुल्क के जो हालात हैं और उसको देखते हुए ये वो ऊपर से कह रहे जी हमें भी दे दो।
दे दो, वो हद होती है ना। क्या दूसरे ममालिक में ये मिलता है?
तो
ये पता कर लेना। एक एक गरीब मुल्क जो कर्जे लेकर गुजारा कर रहा है, आप उसके अंदर बिल पास कर रहे हैं, पूरी सेनेट बिल पास कर रही है।
कह रहे हैं कि आप प्लेन चार्टर करके जा सकते हैं। ये देखा हमने कि प्लेन चार्टर करके भी जा सकते हैं।
जी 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 प्लेन रिक्विजिशन कर सकते हैं हुकूमत का, और उसमें जितने रिश्तेदार मर्जी ले जाएं, ये भी गुंजाइश है।
नहीं, उन्होंने कहा चार ले जाएं और आए जी चार ले जाएं और IMF your in on your knees.
चार, अच्छा चार रिश्तेदार जी। मैं मैं यही कह रहा हूँ, आप आप मतलब आप ये सोच है अब आपकी, ये इस मुल्क के अवाम के नुमाइंदे हैं जो ये बात करते हैं।
अच्छा तो अच्छा तो देखें ना, बात ये इतनी सी मुख्तसर सी है shahid khaqan abbasi साहब कि आप तो बहुत लंबी एक बात कर रहे हैं, बड़ी आप सही कह रहे हैं, but your objective and agenda इधर के लिए नहीं है, वो किसी और जुपिटर या मार्स के लिए।
हाँ। देखिए, कल कल ये चार्जशीट होगा। कल इस मुल्क में अगर कोई गैर आइनी अमल होता है ना, ये आपके पास सबसे बड़ी चार्जशीट होगी कि जब मुल्क की इक़्तिसादी कैफियत ये थी तो इस मुल्क की सेनेट जो अपने आप को सबसे बड़ा हाउस कहता है, वफाक का हाउस कहता है, वो अवाम के काम नहीं कर रहा था, वो चेयरमैन सेनेट साहब के बिल पास कर रहा था कि उनको क्या मुराद मजीद दी जाए और ताहयात दी जाए। बिल तो ये पास होना चाहिए था कि जो मुराद हैं वो भी ख़त्म करते हैं। एक तरफ वज़ीर साहब जो हैं वो तनख्वाह ख़त्म कर रहे हैं सबकी, और एक तरफ चेयरमैन सेनेट जो है वो ताहयात मुराद ले रहे हैं, और मेरे ख्याल बीस चेयरमैन सेनेट तो भी जिंदा होंगे, उनको भी मिलेगी।
इसको कहते हैं आ, कहते हैं shahid khaqan abbasi साहब lack of integrity. Integrity in the sense कि आपने अपने एक ये कंपार्टमेंट बनाए, सोच का एक ये बनाए, एक ये बनाए, और सब आपस में जेल नहीं करते। पैसा नहीं है उस पर आपने रोना रोना है पब्लिक के सामने, अंदर बैठे हैं तो आप अपने लिए मरात कर रहे हैं। This is लैक, क्या आप इंटीग्रेटेड नहीं है।
यार मैं ये थोड़ी माफ़ी मांग लें यार इस मुल्क से। सेनेट में एक रेजोल्यूशन पास हो कि हम माफ़ी मांगते हैं pakistan के अवाम से, ये तो कर सकते हैं ना।
बड़ी अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात।
मैं उनसे ये तवक्को करता हूँ इस सेनेट से कि कम से कम खड़े होकर वहां कर कह देंगे हमसे गलती हो गई है, हमें माफ़ कर दें।
हम्म हम्म बहुत अच्छी बात है,
ये ये तो कर सकते हैं ना। अगर ये भी नहीं करेंगे लोग जूते मारेंगे हम सबको। यकीन करें, मैं तो वो बिल पढ़ा, मैं तो हैरान हो गया हूँ कि हमारी सोच क्या है। हम सब इसमें शामिल हैं, मैं इससे बाहर नहीं हूँ कि मैं मैं भी इसी पार्लियामान का मेंबर हूँ, हमारा सदर भी इस पार्लियामान का मेंबर है।
तो आप नेशनल असेंबली में अगला आपकी होगा सेशन, आप उधर कहिए कि आप माफ़ी मांगे आप लोग।
मैं मैं अभी आपके सामने कहता हूँ, मैं वहां कहूँगा ये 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 इस पार्लियामान के लिए बड़ी शर्मिंदगी है कि जब मुल्क एक तरफ बजट पास कर रही है, जब मुल्क के पास पैसे नहीं है, और यहाँ चेयरमैन सेनेट साहब को अपनी पड़ी हुई है।
हम्म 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 अजब रीत है, अजब रीत है,
अगर कोई और जमहूरी मुल्क जमहूरियत होती, चेयरमैन सेनेट साहब रिजाइन कर देते।
रिज़ाइन करते, बेशक बेशक। नाज़रीन ब्रेक लेते बाद वापस आते हैं। स्टे।
Welcome back नाज़रीन, हमारे साथ shahid khaqan abbasi साहब तशरीफ़ रखते हैं। ये तो हम यकीनी तौर पे आप भी यही कहेंगे और हमें भी यही लगता है कि shahid khaqan abbasi साहब ने उस मिलियन डॉलर क्वेश्चन का जवाब नहीं दिया कि ये जो इनके आइडियाज़ हैं ये कौन मानेगा, क्योंकि अभी तो वो सेनेट का ही हम रोना रो रहे थे, लेकिन उस वो खुद ही shahid khaqan abbasi साहब बात करते हैं इस पर और कोई करता नहीं है और लगता भी नहीं कोई आसार। अगर मैं अगर मैं आपसे कहूँ कि इलेक्शन होने से पहले कितने चांसेस हैं कि ये जो आप फरमाते हैं रिफॉर्म्स हों, स्टेक होल्डर सब मिलके, कोई और स्टेक होल्डर है? चीफ जस्टिस से बात हुई आपकी इस
नहीं नहीं, मैं मैं किससे बात करूं? देखिए, बा, बात बात ये है कि ये मेरे आइडियाज नहीं है, ये इस मुल्क का कानून है, ये इस मुल्क के हालात का तकाजा है, ये इस मुल्क के शहरी होने की जिम्मेदारी है।
आर्मी चीफ से बात हुई? I know, हाँ जी जी, नहीं मैं उन रिफॉर्म्स की बात कर रही थी सबकी।
मैं मैं एक छोटा सा रिफॉर्म मैं आप बताया आपके सामने कि इस मुल्क के जो लॉ मेकर्स हैं कम से कम वो तो टैक्स अदा कर देना, वहां से शुरू करें।
हम्म, अच्छा, ये होने तो नहीं लगा, आपको भी पता है, अब पता नहीं कोई आ...
नहीं होने नहीं लगा तो फिर आपको मुल्क नहीं चलेगा।
नहीं तो you no you करेक्ट मी ना, आप मुझे कहें कि नसीम सर
जब तक आप टैक्स net नहीं बढ़ाएंगे। एक एक मुझे मुझे ये बताएं, एक शहरी शहरी होने की जिम्मेदारी क्या होती है?
नहीं, ये तो कोई नहीं नहीं I am very sorry, शहरी तो आप शुरू करें पार्लियामेंट से और पूरी दुनिया में इंफोर्समेंट होती है। देखिए ना, शहरी की जिम्मेदारी हवा में नहीं होती। मुझे एक मुल्क बता दें जहाँ इंफोर्समेंट वीक हो रहा है, तो मैं यही तो कह रही हूँ, this is what I am saying.
जी एनफोर्समेंट करें ना, कौन रोक रहा है? जी नहीं हो रही ना, नहीं हो रही, हमने लूप होल बना दिए हैं।
हाँ, इन्फोर्समेंट,
तुम बन जाओ, तुम नॉन फाइलर बन जाओ।
हम्म, हाँ, ये सबसे बड़ा बड़ा अगली जोक कि मैं बन रहा हूँ,
मैं तो खत लिख रहा हूँ अगले हफ्ते गवर्नमेंट ऑफ pakistan को कि मैं नॉन फाइलर, मुझे तरीका बताओ, मैं नॉन फाइलर बनना चाहता हूँ।
कोर्ट में चले जाएं इसके खिलाफ, take the matter to the court.
फिर चालीस लाख वकील को आप देंगी।
नहीं, वो तो कोई ना कोई आ जाएगा आपके पास खड़े होके साथ।
<laughs>
अच्छा चलें, आप तो थोड़ी सी बातें छोटी मोटी कर लें, बड़ी अहम बातें तो हो गई। अच्छा, ये अलीम खान साहब ने कल एक प्रोग्राम में कहा है कि पीडीएम की जमातें तो पिट चुकी हैं, जब हम आएंगे हुकूमत में तो 300 यूनिट तक लोगों को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ज़रिए मुफ्त बिजली देंगे। क्या ये मुमकिन है?
हर चीज़ मुमकिन है, आप कर्जा लेके बिजली दे दें,
हम्म
मजीद कर्जा ले लें, बिजली दे दें। तीन सौ यूनिट को आप मल्टीप्लाई करें ना जरा, कहाँ पे बात जाती है।
हम्म हम्म
<laughs> देखिए मैं यही कह रहा हूँ, ये यही चीजें आज तय कर लें, आप मुफ्त बिजली नहीं बांट सकते।
हाँ, आई मैं भागा भागा जोक है, हाँ, it's a जोक ये बिल्कुल।
हाँ
अच्छा ये बताइए, मिफ्ताह इस्माइल को जब कर रहे थे वार्निंग देने से पहले आपकी बात हुई थी पार्टी में किसी से या सरप्राइज?
नहीं, मुझे कोई वार्निंग, मैंने पूछा था मिफ्ताह साहब से कि आपको वार्निंग आई है, कोई शो कॉज आया? उन्होंने मुझे कुछ नहीं आया।
अच्छा, आई नहीं वार्निंग कोई?
नहीं, उन्होंने कहा, मैंने पूछा उनसे, मैं यहाँ था नहीं, मैंने अखबारी खबरें देखी कि तो उनका जो मुझे कोई शो कॉज या वार्निंग नहीं आई।
अच्छा, हाँ। हाँ। लेकिन उन्होंने कह दिया था ना, वैसे नहीं था लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने कह दिया था जो काउंसिल की मीटिंग।
नहीं, वो कहने कहने से बात नहीं होती। देखिए, आप अगर किसी पार्टी पार्टी के ओहदेदार से खुश नहीं है तो आप उसको शोकॉज जारी करते हैं कि भाई तुमने ये गलती की है, ये गलती
हाँ, नहीं मैं वैसे कह रही हूँ, you were there also ना। हम्म तो नहीं किया तो फिर यानी कि फिर मिफ्ताह साहब ने खुद ही अपने तय कर लिया ना।
जी, उन्होंने इस्तीफा दे दिया। हर एक ये उनका राइट है, ये हर आदमी का राइट है, वो इस्तीफा रखे या ना रखे।
हाँ हाँ बिल्कुल, हाँ, नोबडी is सेइंग कि नहीं उनका राइट। अच्छा, ये जो आप कह रहे हैं कि पार्टी में पार्टी में ज़्यादा से ज़्यादा सीट एडजस्टमेंट होगी, तो आपको लग रहा है कि ये पंजाब की फॉर एग्जांपल सीएमशिप वगैरह ये कोई मामला अभी डिस्कस होंगे या ये बात की बात है?
देखिए, discussion हर चीज़, ये मेरी नज़र में ये चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है।
Not important, आपको इम्पोर्टेंट नहीं
आज जिस चीज़ की ज़रूरत है, आज सियासी बंदर बांट की ज़रूरत नहीं है कि मुझे कौन सा ओहदा चाहिए।
हम्म
मैं कह रहा हूँ जिसको ओहदे चाहिए ले ले, काम काम क्या करना है आपने आज ये डिसाइड करना है कि हमने इक्तदार में अगर हम आए, हमें अवाम ने वोट दिए, तो हमने आगे काम क्या करना है।
मुझे ये बताएं, मुझे ये हम्म Shahid Khaqan Abbasi साहब, are there any takers of your point of view?
मैं टेकर, देखिए मैं टेकर ढूंढता तो नहीं हूँ ना, आप, मैं तो बात ही कर सकता हूँ ना।
नहीं नहीं, आप जवाब तो देना, आप पॉलिटिशियन है, आप लोगों से अगर if you feel so strongly about a thing आप बात तो करते होंगे।
मैं भाई taker टेकर टेकर होते तो अभी तक कुछ हो चुका होता ना।
तो है ही कोई नहीं।
जी, मैं मैं और बहुत से और लोग हैं जो ये बातें पिछले बीस तीस साल से कर रहे हैं,
और लोग पार्लियामेंट के बाहर या अंदर?
पार्लियामान से अंदर भी हैं बाहर भी हैं, लोग हर रोज बात करते हैं। ये हम कोई अनोखी अनोखी बात नहीं कर रहे, हम कानून की बात कर रहे हैं।
लेकिन अच्छा सुनिए सुनिए, नहीं नहीं आई नहीं नहीं I know I know, ये नहीं, ये तो बड़ी ऑब्वियस बातें भी हैं।
हम आ, आ, एक एक अकल का तकाजा भी तो है ना, क्या हम इक्तदार में आकर अकल से आरी हो जाते हैं?
नहीं तो मुझे बताएं तो आप एक पार्टी के अंदर अगर जैसे आप कह रहे हैं ना बहुत से लोग हैं जो अंदर बाहर भी, तो अगर आप एक रिफॉर्मर्स ग्रुप बना के उसमें एक्टिव हो जाते पार्टी के अंदर ही, not to तो
और फिर आपको मौका मिल जाएगा जी पार्टी टूट फूट का शिकार हो गई, इंतशार हो गया।
नहीं नहीं, ये तो अब अनइम्पोर्टेंट, आप अनइम्पोर्टेंट बात करें।
देखिए ये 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 सब बातें होती हैं जमातों के अंदर, जहां भी बोलने का मौका मिलता है वो मौके कम होते जाते हैं, लेकिन वो मौका मिलता है, लोग बात करते हैं, लेकिन उनका असर आज तक नहीं लिया गया।
अब हालात आपको कह रहे हैं कि असर नहीं।
ये ये जो बुनियादी जो बुनियादी ज़रूरतें हैं ये हम सबको समझनी चाहिए।
हम्म हम्म
ये हम कल के बच्चे नहीं हैं। यहाँ पर जो आदमी असेंबली में बैठे हैं, जो पुराने लोग हैं, बीस साल, पच्चीस साल, तीस साल, पैंतीस साल असेंबली में रह चुके हैं, अपोजिशन में रह चुके हैं, हुकूमतों में रह चुके हैं, वजीर रह चुके हैं। अगर इन इस बात की उन्हें समझ नहीं है तो फिर ये ओहदे छोड़ दें, फिर अपने ओहदों से नाइंसाफ़ी कर रहे हैं।
ओहदे तो लेने की दौड़ इतनी लगी, आप कह रहे हैं ओहदे को।
जी बस दौड़ पर फिर दौड़ ही है ना, फिर कर तो कुछ नहीं सके ना, फिर मामला चलेगा नहीं, फिर दौड़ ही रहेगी।
कोई स्टेक होल्डर और कोई सोच रहा है इसके बारे में? इस्टेब्लिशमेंट में ये सोच है? After all they do get involved in hundred things.
देखें, इस्टेब्लिशमेंट भी यहाँ पर
कौन सी पार्टी रहेगी, कौन नहीं रहेगी, आईपीपी कोई कह रहा है लंदन में बनेगी। कल तो हमारे प्रोग्राम में चौधरी सरवर साहब कह गए कि, कि किंग चार्ल्स ने शायद बनवाई हो आईपीपी, क्योंकि वो लंदन में कह रहे थे कोई बैठा है। मतलब कि यानी कि सब लोग इन बातों में तो इन्वॉल्व हैं, इस्टेब्लिशमेंट भी, तो इस मामले पे नहीं इस्टेब्लिशमेंट को कंसर्न
देखिए, इस्टेब्लिशमेंट भी तीस पैंतीस साल, पैंतीस चालीस साल इक़्तिदार में रही है, क्या वो कुछ कर सके रिफॉर्म के बारे में?
नहीं।
उनका काम नहीं है ये काम, इस मुल्क के सिविल लीडरशिप का है। जो वज़ीर ख़जाना है, जो वज़ीर आज़म हैं, जो काबीना के मेंबर हैं, जो पार्लियामान के मेंबर हैं, ये उनका काम होता है।
अच्छा, फिर मुझे ये कहने दें और आप मुझे करेक्ट करें अगर मैं गलत कह रही हूँ। अगर मैं आपसे कहूँ कि जी ये आप अपना जो आपका रिफॉर्म एजेंडा है जो भी है, आपने ये लेके आप पार्टी यानी फ़ज़लुर रहमान साहब के पास गए, आप जरदारी साहब के पास गए, आप ये गए, आप अपनी अना को साइड पे रख लें, आप you are a very person, very humble person also, तो इसलिए मैं आपसे ये कह सकती हूँ कि आपने देखिए ना, अहम बात कर रहे हैं, साथ साथ आप कह रहे हैं कि भाई कोई सुनता ही नहीं है, कोई है ही नहीं, आप देखें कोई करने वाले। तो मैं अगर आपसे पूछूं कि जी you are so driven by this because this is the logical thing, तो आपने पार्टी के लोगों से और के लोगों से बात की है, तो आप क्या कहेंगे?
देखिए, ये हमारी बदनसीबी है कि हम अभी तक सियासत से ही बाहर नहीं आई। हमारी सियासत बराए सियासत ही चलती है। हमने इशू ओरिएंटेड सियासत आज तक नहीं की, हमने नहीं की।
कुर्सी कौन है
कौन सी कुर्सी किसने लेनी है, क्या उसने करना है, हमारे पास हर चीज़ का हल ये होता है फलाने आदमी को वहाँ लगा दो। ना हमने निज़ाम बदलने की कोशिश की है, ना हमने ख़राबियों को समझने की कोशिश की है, ना दूर करने की कोशिश की है। हम जो है वो आ, आपको फ्रैक्चर हो गया तो आपने उस पर बैंड एड लगा दिया, ये हमारे हल है जो बार बार हर हुकूमत आके यही करती है। इसलिए मैं कह रहा हूँ ये निज़ाम नहीं चला और अब बिल्कुल नहीं चल रहा। आप जब तक इसको मुकम्मल तौर पर ख़त्म करके बदलेंगे नहीं, मुकम्मल तौर पर इसको रिफॉर्म करना पड़ेगा। आप वफाकी हुकूमत को ले लें, आपने अठारहवीं तरमीम कर दी, सारे महकमे लेकर बैठे हुए हैं, अभी तक बैठे हुए हैं, वो कर क्या रहे हैं?
अभी तक बैठे?
और जहाँ पे आपको लोगों की ज़रूरत है वहाँ लोग नहीं है, कोई स्पेशलाइज्ड आदमी नहीं है आपके पास, कोई कैपेसिटी नहीं है इनोवेशन की, एफिशिएंसी की, मामलात को समझने की, मार्केट को समझने की वफाकी हुकूमत के अंदर। ये हमारी कैफियत है। और हम मुल्क चलाने की
दुनिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे चल रही है और हम हम आर्टिफिशियल डायलॉग पे चल रहे हैं, प्रोपेगेंडे पे चल रहे हैं,
जी जी हम अपने आप को धोखा दे रहे हैं, यकीन करो कुछ नहीं कर रहे।
कुएं के मेंढक की तरह।
हाँ
खैर, don't want it to be so negative, लेकिन बातें तो इन्होंने जो रिफॉर्म्स हैं बड़ी अहम बातें हैं, लेकिन ये ज़रूर हम कहते रहेंगे जब भी शाहिद खाकान अब्बासी साहब हमारे पास आएंगे कि इसको आगे इसको बढ़ावा कैसे दे रहे हैं। It's not enough to just talk about it. Shahid Khaqan Abbasi साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने का। नाज़रीन, इसी पर आज का प्रोग्राम ख़त्म करते हैं। खुदा हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।